कुरोना संक्रमण का प्रभाव कम होने के चलते अब लोगों को कोट केस में भी रहत मिली है 36 गर हाई कोट समेत सभी अधिनस्त नियायले में 17 नमंबर से नियमित सुनवाई होनी शुरू हो चुकी है हलाकि कोट में मास्क और सोसल डिस्टेंसिंग के नियमों का सक्ति से पालन अनिवार्य होगा ऐसा नहीं करने पाय जाने पर कोट प्रवेश पर पतिबंद और कानूनी कारवाई होगी हाई कोट ने आदेश दिया है कि जिन शेत्रों को कलेक्टर कंटेंट मेंट जोन या रेड जोन घोशित करें उसकी सूचना हाई कोट को देनी होगी वह आनलाइन सुनवाई होगी सोसल डिस्टेंसिंग का पालन निया मनुसार हो सके भीड ना हो इसके लिए कोट खुद प्रकरणों की सुनवाई निर्धारित करेंगे करमचारी कितने लगेंगे यह भी अधिनस्त कोट के जज तै करेंगे डिस्टेंसिंग के लिए गोले बनाये जाएं इसके लिए बेंच निर्धारित करेंगे कि कितने मामलों की सुनवाई कर सकते हैं अतियाविशक मामलों की सुनवाई के लिए अधिवक्ताओं को आवेदन रजिश्टार जुडिश्यरी के पास देना होगा वहाँ से आवेदन बेच के पास जाएगा जहां से तै होने के बाद सुनवाई के लिए लिस्टिंग होगी ब्लासपूर रायपूर दुर्ग में पांच उच्च न्याइक सेवा के अधिकारी और साथ निम्न सेवा के अधिकारी रोटेशन बेस पर काम करेंगे जिन कोट में तीन से कम जज हैं वे हर दिन काम करेंगे जहां संक्या चार या अधिक है वहाँ पचास फीसदी उच्चवा निम्न न्याइक सेवा के अधिकारी रोटेशन में काम करेंगे वेभार कोट में दो बज़े तक नियमित मामलों और दिन भर जमानत, रिमांड, सुपूर्दगी समेत अन्या काम करेंगे